कि लॉक्डाउन को बढ़ाया जानी कई राज्यतों पहले से ही लॉक्डाउन को बढ़ाने का फैसला कर चुके हैं साथियों सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए यह तै किया गया है कि भारत में लॉक्डाउन को अब तीन मैं तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मैं तक हम सभी को हर देश्वासी को लॉक्डाउन में ही रहना हुगा इस दोरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देश्वासियों से यह प्रार्थना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी किमत पर नए एक शेत्रों में फैलने नहीं देना है स्थानिय स्तर पर अब एक भी मरीज बढ़ता है तो यह हमारे लिए चिंता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखत मृत्य होती है तो हमारी चिंता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होर्ट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी जादा बहुत जादा सतकता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के होर्ट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होंगे नए होट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता हमें कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और जादा बढ़ाई जाएगी 20 एप्रिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा वहां लॉकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिक्षा में सफल होंगे जो अपने हां होट्सपोर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट्सपोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहां पर बीस अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुट्चाट दी जा सकती है लेकिन याद रखिए यह अनुमती संशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लोकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और कोरोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है साथ बातों में आपका साथ पहली बात अपने घर के बुजुर्गों का विशेश ध्यान रखे विशेश कर ऐसे व्यक्ति जीने पूरानी बिमारी हो उनकी हमें एक्स्ट्रा केर करनी हैं उन्हें कोरोना से बहुत बचाकर रखना है दूसरी बात लॉकडाउन और सोशल डिस्टंसिंग की लक्ष्मन देखा का पूरी तरह पालन करें घर में बने फेस कवर या मास्क का और वह भी घर में बने हुए उनका अनिवारिय रुप से उपयोग करें तीसरी बात अपनी इमिनिटी बढ़ाने के लिए आयुष मंत्राले द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं उसका घरम पालन करें गर्म पानी हैं काड़ा है इनका निरंतर सेवन करें चौथी बात कोरोना संक्रमन का फैलाव रोकने में मदद करने के लिए आरग्य सेतू मोबाइल एप जरूर डाउनलोड करें दूसरों को भी इस एप को डाउनलोड करने के लिए प्रेरित करें पांचवी बात जितना हो सके उतने गरीब परिवार की देखरे करें उनके भोजन की आवशकता पूरी करें चठी बात आप अपने व्यवसाय अपने उद्योग में अपने साथ काम करें लोगों के प्रती संबेदना रखें किसी को नोकरी से न निकालें सात्वी बात देश के कोरोना युद्धाओं हमारे डॉक्टर नर्सेस सभाई करमी पुलीस करमी ऐसे सभी लोगों का हम सम्मान करें आदर पुर्वक उनका गवरव करें साथियों इन साथ बातों में आपका साथ